क्या कह रहे हो? रॉक को सपोर्ट करने की वजह से कोडी रोड्स वाले फैंस मुझे उल्टा सीधा बोल रहे हैं और कोडी रोड्स को सपोर्ट करने की वजह से रॉक वाले फिर कोडी वाले को बोल रहे हैं। आप अकेले नहीं हो क्योंकि लिस्ट में RCB भी आ चुकी है। RCB ने बड़ी चौड़ में ट्वीट कर दिया कोडी रोड्स का, ऐसा लग रहा था कि वो सपोर्ट ले रहे हैं और कोडी रोड्स को कोडी रोड्स को उन्होंने RCB की जर्सी पहना के बढ़िया फोटोशॉप पे एडिट मार के सोचा कि भैया अब तो मजा आ जाएगा, लेकिन मजा तो उनको आईपीएल में भी नहीं आता और यहाँ पे भी नहीं आया क्योंकि सीन कुछ ऐसा हो गया कि लोगों ने उनको जो है हेट देना शुरू कर दिया। ऑब्वियसली इंडिया से आपको पता है, वो जो मैंने कम्युनिटी टैब पे पोल डाली थी उससे ही पता चल रहा था कि ज़्यादातर लोग जो है रॉक को देखना चाहते हैं, तो सारे जो रॉक वाले हैं वो चढ़ गए उनके ऊपर, RCB वाले खुद फैंस चढ़ गए उनके ऊपर, तो बाद में जाके उनको ट्वीट ही डिलीट करना पड़ गया। मुझे यार ये समझ नहीं आ रहा कि चलो RCB के बारे में जो जोक चलते रहता है सब मजे वजे वाली बात होती है, ऐसा कुछ नहीं कोई किसी को नफरत करता, लेकिन ये लोग यहाँ पे कोडी और रोमन, ये कोडी रॉक वाले सिचुएशन में एक दूसरे के पीछे कैसे पड़ गए हैं, मतलब क्या हो गया है ऐसा? एक मैच ही तो हो रहा है, मेरी समझ से तो ये बाहर है। आराम से इज्जत से भाई अब तो रेसलमेनिया करवा लो तुम, कोई सा भी मैच करवा लो, ये भसड़ मत करो, बस अभी वेट करो ना, पता चलेगा दो तीन दिन में सब।
Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter.
Welcome है गाइस आपका वॉइस ऑफ रेसलिंग के एपिसोड नंबर 332 में। और सबसे पहले शुरुआत करते हैं ये रॉक वाली कंट्रोवर्सी की वजह से कैसे जो बहुत सारी मुश्किलें हैं वो आ रही हैं। अभी एवा रेन को तो आपको मैंने बताया था जो रॉक की डॉटर है एनएक्सटी में जनरल मैनेजर का रोल प्ले करती है, उनको कैसे लोग बहुत सारी बातें बोल रहे थे, तो उन्होंने सबसे पहले तो अपने ट्विटर पे जो कॉमेंट्स हैं उनको ऑफ किया एंड यहाँ पे बता दी कैसे उनको लोग ना मारने की भी धमकी दे रहे हैं। और बाद में सिचुएशन के लिए इतनी खराब हो गई कि उनको अपना जो ट्विटर अकाउंट है उसको ही डीएक्टिवेट करना पड़ गया। तो सोचो यार कितने गधे किस्म के लोग हैं, गधे भी छोटा वर्ड पड़ जाएगा बहुत, कौन सा वर्ड सही है आपको पता है, लेकिन बोलता नहीं मैं वरना बोलना चाह रहा हूँ वीडियो में, पता नहीं यार कहाँ से कैसे पढ़े लिखे नहीं है, गवार हैं, क्या है ये मुझे नहीं पता। एक मतलब ये कोई कोई देश का मुद्दा चल रहा है क्या? ये एक एक एंटरटेनमेंट वाली चीज़ है, उसको भी इतना बेकार बना देते हैं लोग, क्या बोला जाए उसके बारे में मेरे को तो समझ नहीं आ रहा। कुछ अच्छे वर्ड्स जो हैं दिमाग में तो आ रहे हैं इनके लिए, लेकिन खैर हम बोलते नहीं हैं तो उस तरफ जाएंगे भी नहीं हम। बाकी आप बताओ इसके ऊपर आपका क्या रिएक्शन है, मैं किसको सपोर्ट कर रहा हूँ, रॉक या फिर कोडी को, मतलब किस मैच की तरफ, तो उसके लिए आप वीडियो देख सकते हो जाके, इस समय आई बटन पर है। हम चलते हैं अपनी अगली स्टोरी की तरफ और ये जुड़ी है ट्रिपल एच के उस बहुत बड़े ब्लंडर से जो कि उन्होंने रॉक को डालने के बाद कर दिया और उसकी वजह से जो बहुत सारा नेगेटिव रिएक्शन वो उनको मिला। तो डेव मेल्टजर ने बात बिल्कुल खुले तरीके से बोली कि ट्रिपल एच ने कोडी रोड्स को जब पिक किया as your Royal Rumble winner, तो उस टाइम पर उनको पता था कि रॉक बाद में जाके आने वाले हैं रॉक Roman Reigns के सामने। तो इन सारी चीज़ों को वो पहले से ही एक्सपेक्ट कर रहे थे कि बहुत अच्छा रिएक्शन मिलेगा। और इसका कंफर्मेशन पता कहां से मिला, ये जो परसों भी होने वाला है WWE का प्रेस इवेंट, उसके लिए जो टी मोबाइल एरेना है इसको बहुत पहले ही रीच आउट WWE ने कर लिया था और किया था इसी सेंस में कि ये बहुत बड़ी चीज होने वाली है क्योंकि रॉक आने वाले थे। तो ये प्लान्स बहुत पुराने थे, ऐसा कुछ भी नहीं था कि WWE को जो है अपने चीज़ें चेंज करनी पड़ी। कोडी रोड्स रॉयल रंबल जीतते और उसके बाद भी रॉक आते Roman Reigns के लिए, यही डब्ल्यू डब्ल्यू का शुरू से प्लान था। कल रात वाली वीडियो में चीख चीख के मैंने आपको बताया है, क्योंकि ऐसा हमको मल्टीपल सोर्सेज की तरफ से पता चल रहा है। और गाइस जब ये बात कोडी रोड्स तक पहुंचाई गई ना, तो कोडी रोड्स ने डब्ल्यू डब्ल्यू को पहले ही वार्न कर दिया था कि बहुत ज्यादा आउटरेज आएगा फैंस का और उनको ये चीज पसंद नहीं आएगी। मतलब कोडी रोड्स ने एडवांस में बता दिया था कि भाई देखो ये सब हो सकता है, बट स्टिल डब्ल्यू डब्ल्यू अपने इस वाले डिसीजन के साथ गई है। अब ये सब होने के बाद सिर्फ एक ही चीज हुई है जो कि जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू के डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए अनएक्सपेक्टेड थी। अब उसमें देखते हैं वो क्या काम करने वाले हैं। उनको ये तो पता था कि कोडी रोड्स को रिएक्शन अच्छा मिलेगा, लेकिन वो ये बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि रॉकी सक्स के चैंट लगेंगे और इतना नेगेटिव जो माहौल है वो रॉक के लिए बन जाएगा। और डब्ल्यू डब्ल्यू के लोग भी थोड़ा सा सोचने पर मजबूर हैं, स्पेशली ये रॉक के रॉक को जिस तरीके से रिएक्शन मिला, क्योंकि ये एक्सपेक्टेड नहीं था। वो सोच रहे थे कि यार रॉक इतना बड़ा नेम है, शायद शायद क्या वो मतलब बिल्कुल ऐसे खुले दिल से थे कि नहीं ऐसा तो नहीं होगा। बट अब डब्ल्यू डब्ल्यू यहाँ पे चीजें जो है डिफरेंट तरीके से देखने वाली है। अब आप लोग सोचोगे कि क्या रॉक हटने वाले हैं, Roman Reigns के साथ उनका मैच नहीं होगा, तो ये तो कल वाली वीडियो में मैं आपको बता ही चुका हूँ कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। जो भी चीज है वो उसी हिसाब से उसको देखेंगे और स्टोरी लाइन के हिसाब से लेके जाने वाले हैं। और ये जो प्रेस इवेंट होने वाला है उसके अंदर जो चीजें हैं डब्ल्यू डब्ल्यू कंफर्म करके बता देगी। नाउ क्या रॉक का यहाँ पर एक हील टर्न होने वाला है? तो डब्ल्यू डब्ल्यू ने ऐसा प्लान तो नहीं किया था, लेकिन जैसा कि अभी दिख रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू चीजें इंप्रोवाइज कर सकती है और अब यहां पर आप कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हो। जैसे उन्होंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ये जो है रॉक को ऐसा रिएक्शन मिलेगा, तो अब उस अकॉर्डिंग चलने के लिए स्टोरी थिंग्स जो ओरिजिनली प्लान थी उसके हिसाब से एडजस्टमेंट हो सकते हैं। लेकिन जो सारी चीजें वो अभी इसी दिशा में हमको इशारा कर रही हैं कि जो मैच है वो डब्ल्यू डब्ल्यू जैसा ओरिजिनली प्लान करके चल रही थी वैसे ही होगा। अब कोडी रोड्स के बारे में भी आपको बताता हूँ कि स्टिल डब्ल्यू डब्ल्यू का जो प्लान है वो यही है कि वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप को कोडी रोड्स जीते, उसके बाद एलिवेट करें और उसके बाद जाके वो जो है यूनिफाई कर दे चैंपियनशिप को। इसके ऊपर मुझे थोड़ा सा डाउट है। एंड then यहाँ पे ये बात आती है कि जो कोडी की स्टोरी लाइन है वो चलेगी और अभी डब्ल्यू डब्ल्यू तो उनको थोड़ा undisputed W W universal championship से दूर रख रही है। जिस टाइम पर मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ट्रिपल थ्रेट का सी मैंने आपको सब समझा दिया कि डब्ल्यू डब्ल्यू उसको बिल्कुल कंसिडर नहीं कर रही, क्योंकि रोमन और रॉक के मैच होने का पॉइंट ही उनकी ब्लड लाइन वाली स्टोरी है, ट्राइबल चीफ बनना है। तो अगर ये ट्राइबल चीफ वाली स्टोरी लाइन है तो फिर उसमें कोडी रोड्स आगे कैसे ट्राइबल चीफ बन जाएंगे? ऑब्वियसली उस बात का तो कोई सेंस है नहीं। बाकी ये तो मैंने आपको बता दिया कि Roman Reigns करे करंटली डब्ल्यू डब्ल्यू ये भी प्लान नहीं कर रही कि वो लगातार टू नाइट्स पर रेसल करें, तो ये भी एक दिमाग से हट जाता है कि पहले वो रॉक से लड़ रहे हैं फिर पहले कोडी से जाके लड़ लें। अभी डब्ल्यू डब्ल्यू का जिस टाइम पर मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अभी यहाँ जिस टाइम पर ही अभी अभी टाइम हो रहा है, दिन के दिन का टाइम हो रहा है अभी सात फरवरी को, तो ये वो टाइम है जब W W Roman Reigns and Rock और कोडी रोड्स और सेथ रॉलिंस का मैच भी करने वाली है एट Wrestlemania 40। तो ये बिल्कुल एक क्लियर चीज है। अभी जो प्रेस इवेंट होगा अगेन देखते हैं तब तक जाने जाने तक चीजें क्या होती है, लेकिन करंटली तो डब्ल्यू डब्ल्यू ऐसा ही करे, जो रिएक्शन सब कुछ जितना भी सब कुछ हो चुका है उसका मतलब ऐसा कुछ भी नहीं है। हंसी तो आपको ये सुन के आ जाएगी कि अभी ये जो सारा सीन हुआ ना we want Cody वाला, वो जो साइन थे, सबसे पहले तो यही बहुत बड़ा डाउट है कि वो क्या डब्ल्यू डब्ल्यू ने बांटे थे या फिर फैंस ने बांटे थे। तो देखो दो तरीके की बातें आ रही हैं, या तो वो फैंस ही लेके आए थे या फिर डब्ल्यू डब्ल्यू ने खुद ही वहां पे अपने ऐसे बंदे बिठा दिए जिन्होंने फैंस की तरह एक्ट किया, क्योंकि अब डब्ल्यू डब्ल्यू को तो साइन देने हैं तो वो किसी भी तरीके से दिखाना चाहते थे कि ऐसा लगे कि फैन दे रहे हैं, मतलब डब्ल्यू डब्ल्यू मूवमेंट दिखाना चाहती थी बस, जो हमने मंडे नाइट रॉ में देखा। तो ये कंफ्यूजन हमेशा ही हमेशा ही रहेगा। अब या तो उनको या तो उनको कोर्ट में जाके फिर वो सामने बैठा के ऐसे तान के पूछो कि भाई क्या क्या किया तूने, तब जाके वो बात बताएंगे, वरना इसके बारे में I think ज़्यादा स्ट्रेस देने की जरूरत नहीं। और हंसी तो मुझे ये सुन के जो मैं बोल रहा था कि रॉक ने खुद इन सारी चीज़ों की बात पिच किया कि हमको ये करना चाहिए, जब स्टोरी ऐसी चली रही है कोडी रोड्स की तो क्यों ना इसको और बड़ा बड़ा के दिखाते हैं। तो पता नहीं क्या ऐसा है सच में। अभी मैं आपको जो भी चीज़ें बता रहा हूँ ना उसको बस सुनो और मजे लो, क्योंकि धीरे धीरे जैसे चीज़ें आगे बढ़ेंगी, रेसलमेनिया के पास हम लोग आएंगे, हमको पता चलेगा कि जो सारी बातें बाहर निकल के आ रही है इसमें से कितनी बातें सच हैं और काफ़ी जो है सारी चीज़ें हो सकता है ये बकवास तरीके की भी हों। एलिमिनेशन चेंबर डब्ल्यू डब्ल्यू का प्रीमियम लाइव इवेंट है, तो उसके लिए डब्ल्यू डब्ल्यू फिलहाल कोडी रोड्स और ड्रू मैकेंटायर का मैच प्लान कर रही है। नंबर वन कंटेंडर बनने के लिए हो सकता है, लेकिन पहले तो एलिमिनेशन चेंबर था मैच की, उसमें नंबर वन कंटेंडरशिप का मैच होगा, लेकिन ये भी हो सकता है कि कोडी रोड्स तो रॉयल रंबल जीते तो वो नंबर वन कंटेंडर बनने के लिए क्यों लड़ेंगे, वो तो जाएंगे ना सीधा सेथ रॉलिंस के पास। तो शायद एलिमिनेशन चेंबर में कोडी रोड्स और ड्रू मैकेंटायर को बुक करने के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू इस मैच को करवाएगी, ऐसा प्लान्स के अकॉर्डिंग पता चल रहा है। एंड एक और मैच जो कि अभी तक सुनने में आ रहा था कि गुंथर एलिमिनेशन चेंबर नहीं जाएंगे, उनके वीजा के कुछ इश्यूज हैं, लेकिन फिलहाल ये पता चल रहा है कि गुंथर अपनी इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप डिफेंड करेंगे अगेंस्ट जे ऊसो। शायद उनका वीजा वाला मामला क्लियर होगा, फिर हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बट एलिमिनेशन चेंबर बड़ा शो होने वाला है, उसको भी दिमाग से मत हटाओ भाई, रेसलमेनिया के चक्कर में एलिमिनेशन चेंबर मत भूलना, क्योंकि ये डब्ल्यू डब्ल्यू का ऑस्ट्रेलिया में इवेंट है, फॉरेन इवेंट है, तो इसको डब्ल्यू डब्ल्यू बड़े स्केल पर ही दिखाने वाली है और वैसा फील देने वाली है इसको। वेंजेंस डे में मैंने आपको बताया था कि जो ट्रिक विलियम्स है उनको धोखा मिल गया कार्मेलो हेस से। आज तो भाई इतना ज्यादा बड़ा गंदा वाला पोपट किया ना जो कार्मेलो हेस है, उन्होंने उन्होंने ट्रिक विलियम्स का म्यूजिक बजा दिया, तो सबको लगा कि अरे ट्रिक विलियम्स आ रहा ये बजाएगा, लेकिन वो कार्मेलो हेस नहीं, नहीं बजाया था। और ये ये शॉन माइकल्स ने एक बार ब्रेट हार्ट के लिए पहले कर चुके हैं, तो उसके भी ये जो यादें हैं, जो रेफरेंस है, वो यहाँ पे बहुत सारे ड्रॉप होते हैं। बाकी उन्होंने शो पर जाकर ड्रैगनो के ऊपर भी अटैक किया। तो कार्मेलो हेस तो अभी कह सकते हो ना कि डोमिनिक के बाद सबसे ज़्यादा हीटेड रिएक्शन इनको मिल रहा है। एक तो डोमिनिक का लेवल इतना ऊपर हो गया ना कि भाई कंपेरिजन में नहीं बनता, लेकिन कार्मेलो हेस अपने हील टर्न के बाद कह सकते हैं बहुत ज़्यादा सुर्खियों में आ गए हैं। अभी चलो आपके लिए अगर एम्प्लॉयमेंट आपको चाहिए तो मैं आपको चीज़ बताता हूँ, बताते रहता हूँ, मैं आपको पता वैकेंसीज भी निकालते रहता हूँ। तो डब्ल्यू डब्ल्यू ने अभी अपनी वेबसाइट के ऊपर एक प्रोड्यूसर या फिर राइटर बनने के लिए क्रिएटिव टीम में जो चीज़ें हैं, जो जॉब है, उसको ओपन किया। तो अगर आप हो टैलेंटेड या फिर आपका है कुछ एक्सपीरियंस या फिर अगर आप हो खाली, आपको है डब्ल्यू डब्ल्यू के पास उनके लिए काम करने का टाइम, तो आप जा सकते हो और यहाँ पे जाके वो फॉर्म फिल कर सकते हो और क्या पता फिर आप बुक करो Wrestlemania 40। नेक्स्ट स्टोरी की तरफ हम लोग चलते हैं और ब्रॉक लेसनर के बारे में अपडेट है। चेहरे से स्माइल जाएगी ही, क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू ने जो डब्ल्यू डब्ल्यू टू के ट्वेंटी फोर का रेसलमेनिया शोकेस वाला जो कवर था उसमें पहले ब्रॉक लेसनर का फीचर किया था। अब मैं था कह रहा हूं तो इसका मतलब कि ब्रॉक लेसनर वहां से गायब हो चुके हैं और वो रिप्लेस हो चुके हैं जॉन सीना से, और ब्रॉक लेसनर कवर से भी गायब हो गए हैं। तो धीरे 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 जो चीज़ें वो ब्रॉक लेसनर के बारे में अच्छी सुनने को नहीं मिल रही। अब तो ऐसा पॉइंट आ गया कि लोगों ने सिर्फ ब्रॉक लेसनर का यार मजाक सा ही बनाना शुरू शुरू कर दिया। ये आपको पता है ब्रॉक लेसनर गायब है, तो अब क्योंकि ब्रॉक लेसनर को डब्ल्यू डब्ल्यू हिस्ट्री से इरेज कर रही है, ऐसा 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 ऐसी बातें बहुत सारी चल रही हैं, तो अब ये बंदा खुद पूछ रहा है कि मुझे खुद नहीं पता कि अब मैं क्या बोलूँ, तो इसने अपना यूजर नेम भी चेंज कर दिया और लिख दिया I am dot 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 that guy. मतलब ब्रॉक लेसनर क्योंकि लिख नहीं सकता, मतलब ये थोड़ा आपको पता है सार्कास्टिक वे में चीज़ें चल रही है, बट सार्कास्टिक वे में यार ब्रॉक लेसनर के फैंस के लिए तो ये बिल्कुल भी नहीं है। थोड़ा सा अगेन अपने दिल को दिलासा देना चाहता हूँ तो यहाँ पर आई बटन पे एक वीडियो है, उसको जाके आप कभी भी देख सकते हो जब भी आपको ब्रॉक लेसनर की याद आ रही हो WWE में देखने के लिए। अगली स्टोरी सीएम पंक के बारे में है। तो सीएम पंक आपको पता है WWE टेलीविजन से ऑफ है, लेकिन WWE इस समय ये आइडिया सोच रहे हैं कि जिस टाइम पर पंक जो है अपनी इंजरी और रिकवरी ये सब कर रहे हैं, उस टाइम पर उनको कमेंट्री टेबल का पार्ट बना दिया जाए और वो कमेंट्री करे WWE में, क्योंकि आपको पता है उनको कमेंट्री करने का भी बहुत ज़्यादा शौक है। हो सकता है सीएम पंक ने खुद भी आइडिया पेश किया हो, क्योंकि वो केज फाइट फ्यूरी चैंपियनशिप में भी कमेंट्री किया करते थे, तो कमेंट्री उनका जो है एक थोड़ा सा जोन है। आ, पता नहीं ये सही होगा या फिर नहीं, बट ऐसा भी हो सकता है कि जैसे हम कह रहे थे ना सरप्राइज पॉप मिले सीएम पंक को, तो ये कमेंट्री वाली चीज़ से भी अचीव की जा सकती है। ऐसे मार दिया किसी ने सीएम पंक को, अब सीएम पंक जो पूरी तरीके से रिकवर हो गए हैं तो खड़े होकर उसने घुसे बजा दिए, तो शायद वो एक पॉप उनको दे सकता है। आ, बाकी आप बताना आपको आइडिया कैसा लग रहा है। आज की नेक्स्ट फाइनल स्टोरी है कोडी रोड्स से रिलेटेड। तो WWE ने उनकी एक मर्चेंडाइज निकाली है क्लेम योर किंगडम, और उनका ये जो डॉग है जिसकी मर्च निकालना भी उनका गोल था, वो मर्च भी जो है निकल के आ गए। वैसे इससे पहले बहुत सारे आ गए, तो अब नंबर वन पे आ जाएगी लिस्ट में, ऐसी कोई हैरानी वाली बात तो है नहीं। भाई गाइस अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दो, और तब तक आप जिंदगी के मजे लो, वरना पता है ना जिंदगी आपसे मुझे ले लेगी।